दोस्तों, आप लोगों के कई सारे कमेंट आ रहे हैं कि पीसी जब हम बिल्ड कर रहे हैं तो Power Supply में बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है। हमेशा कंफ्यूज हम रह रहे हैं कि हमें हमारे पीसी के लिए कितने वाट की Power Supply की जरूरत है, क्योंकि पावर सप्लाइयां तो बहुत सारे वाट में आती हैं, 400 वाट, 450 वाट, 500 वाट, 550 वाट, 600 वाट। तो हमें एक्चुअली अपने पीसी में कितने वाट की Power Supply लगानी चाहिए। काफी लोग ये सोचते हैं कि हमें नॉर्मल PC Build करना है तो 400 वाट हमने लगा लिया या 450 वाट लगा लिया, लेकिन अगर ग्राफिक कार्ड हम कोई सा भी लगा रहे हैं, यहां तक कि GTX 730 भी लगा रहे हैं, तो सोचते हैं कि अब ग्राफिक कार्ड लग गया तो अब हमें 500 वाट की Power Supply लगानी चाहिए, या फिर GTX 1650 या फिर 1660 हमने लगा लिया तो यहां पर 600 वाट की Power Supply लगाना चाहिए क्योंकि बड़ा ग्राफिक हमने लगा लिया। तो एक्चुअल क्या फंडा है, हम कैसे सिलेक्ट करें कि हमारे पीसी के लिए कितने वाट की Power Supply की जरूरत है, जिसके बारे में हम लोग इस video के अंदर बात करेंगे। बहुत ही आसान है इसको समझना, बस इस video को लास्ट तक देखते रहें, आप समझ जाएंगे कि आपके PC Build के लिए कितने वाट की Power Supply की जरूरत है। इसे समझने के लास्ट तक देखते रहें, video के साथ लास्ट तक बने रहें, video को लाइक करके हमारा हौसला बढ़ाएं ताकि एक से एक वीडियोस लेकर के आते रहें, और साथ में कमेंट करना ना भूलें कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए। आप लोगों का कमेंट जिस टॉपिक पर ज्यादा होता है उस पर वीडियो आ रही है, तो आपके कमेंट के आधार पर यह वीडियो आया करेंगे, इसलिए कमेंट करना ना भूलें। आइए दोस्तों, हम बात करते हैं कि ये कैसे कर सकते हैं। तो बड़ा ही सिंपल है, इसके लिए कई सारी कंपनियों के कैलकुलेटर्स आते हैं। जितनी सारी कंपनियां Power Supply बनाती हैं वो अपना कैलकुलेटर भी बना करके रखी हैं, लेकिन जो मैं यूज करता हूं मैं उसके बारे में बात करने वाला हूं। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं। मैं जो यूज करता हूं वो कूलर मास्टर का सॉफ्टवेयर यूज करता हूं, बहुत ही बेहतरीन कैलकुलेटर है। यहीं से आपको पता लग जाएगा कि आपको कौन सा Power Supply, कितने वाट की Power Supply की आपके पीसी को जरूरत है। उसके लिए आइए हम चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और देखते हैं कि हमें कितने वाट के लिए चाहिए, कैसे कैलकुलेट करना है। तो उसके लिए आप यहां पर देख सकते हैं, ये रहा कूलर मास्टर का मेक it yours, यानी आपके लिए कौन सा चाहिए यहां से आप कैलकुलेट कर सकेंगे। यहां पर आप देख सकते हैं Wattage जीरो वाट, अभी हमने कुछ भी सेलेक्ट नहीं किया हुआ है तो यहां पर जीरो वाट दिख रहा है। तो यहां पर आप जो भी उसके अंदर कंपोनेंट्स लगा रहे हैं उसको यहां पर सेलेक्ट करेंगे और वाटेज निकल करके आ जाएगा। जैसे यहां पर सबसे पहले हम सीपीयू सेलेक्ट करते हैं, यहां पर ब्रांड की बात कर रहा है एएमडी या फिर इंटेल, जैसे वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप कौन सा PC Build कर रहे हैं। हम यहां पर इंटेल को अगर लेते हैं और उसके बाद यहां पर सॉकेट सेलेक्ट करना है। हम यहां पर मान लीजिए बिल्कुल भी लेटेस्ट की हम बात करते हैं, LGA 1700 ट्वेल्थ जनरेशन हम PC Build करना चाहते हैं तो उसके अंदर LGA 1700 आता है। और उसके बाद यहां पर अब LGA 1700 में लगने वाले सारे प्रोसेसर की यहां पर बात कर रहा है। हम सबसे नॉर्मल PC Build कर रहे हैं, या फिर मान लीजिए हम आई फाइव, ये बारह चार सौ सबसे ज्यादा जो है चल रहा है आई फाइव के अंदर, हम इसको अगर बिल्ड करने की कोशिश कर रहे हैं तो हमने ये प्रोसेसर सेलेक्ट किया। अब इस प्रोसेसर को जो है जरूरत है पैंसठ वाट की जरूरत है।
आगे हम मदरबोर्ड की अब बात कर लेते हैं। मदरबोर्ड को सिलेक्ट करना है। मदरबोर्ड यहाँ पर फॉर्म फैक्टर की हमें सेलेक्ट करना है कि हम कौन सा यहाँ पर यूज कर रहे हैं, माइक्रो एटीएक्स, एटीएक्स यूज कर रहे हैं या फिर मिनी एटीएक्स यूज कर रहे हैं। सबसे ज्यादा हम मिनी एटीएक्स या फिर माइक्रो एटीएक्स को यूज करते हैं, तो मिनी एटीएक्स को जो है हम यहाँ पर सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद जो है जीपीयू, हमें ग्राफिक को भी सिलेक्ट करते हुए चल रहे हैं ताकि कंफ्यूजन ना हो। एक है भी अगर थोड़ा सा हम अपने गेमिंग PC Build कर रहे हैं या फिर वीडियो एडिटिंग के लिए कर रहे हैं तो हमें कौन सा चाहिए उसकी हम बात कर लेते हैं। जीपीयू में यहाँ पर जो है एनवीडिया या फिर एएमडी कौन सा चाहिए हमें, तो हम एनवीडिया का सेलेक्ट कर लेते हैं। एनवीडिया यहाँ पर जो है जीटीएक्स 1650 या फिर 1660 सबसे ज्यादा चल रहा है आजकल मार्केट में। तो इसके अंदर मान लीजिए हम सबसे हैवी 1650 सुपर ले लेते हैं या फिर 1660 सुपर ले लेते हैं। ये आज के रेट में थोड़ा महंगा जो है ग्राफिक थोड़ा सा हैवी हम लेकर के चलते हैं ताकि आप लोगों को भी कंफ्यूजन ना हो, समझ में आ जाए कि मैक्सिमम कितना वाटेज आ रहा है। हमने ये ले लिया, एक ही लगाना है चूंकि अगर दो लगाना होगा कोई भी कंपोनेंट तो आप यहाँ पर दो सेलेक्ट कर सकते हैं, चूंकि आज के इंडिया में हम एक ही यूज करते हैं, एक ही बहुत होता है। रैम की यहाँ पर बात कर लेते हैं तो सोलह जीबी अगर हम यूज करते हैं तो सोलह जीबी के लिए आठ आठ जीबी का हम दो ड्यूल चैनल यूज करेंगे तो परफॉर्मेंस बेहतर मिलेगा। तो यहाँ पर हम दो यूज कर लेते हैं आठ आठ जीबी का, ताकि सोलह जीबी यूज करें कम से कम। उसके बाद एसएसडी के लिए यहाँ पर आ रहा है, एसएसडी में ढाई सौ जीबी से पाँच सौ बारह जीबी हम यूज करते हैं नॉर्मली अपने ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए और बाकी सॉफ्टवेयर्स के लिए। हार्ड ड्राइव हम कोई ना कोई एक लगाते ही हैं। हार्ड ड्राइव के अंदर यहाँ पर हम 3.5 में मान लीजिए बढ़िया हम हार्ड ड्राइव लगा करके चलते हैं, बहत्तर सौ आरपीएम बड़ी वाली हार्ड ड्राइव, 3.5 वाली हार्ड डिस्क हम लगा करके चलते हैं। इसके अंदर एक हार्ड ड्राइव और एक एसएसडी लगा रहे हैं। नॉर्मल पीसी के लिए हमें इतना ही जरूरत होती है। ऑप्टिकल ड्राइव की हमें जरूरत ही नहीं पड़ती है, सीडी ड्राइव वगैरह की हमें जरूरत ही नहीं पड़ती है आज के रेट में। तो ये हमारा सेलेक्ट हो गया। अब हम देखते हैं हमारा वाटेज कितना निकल करके आया है, कितने वाट के Power Supply की जरूरत है। तो आप यहां पर देख सकते हैं दो सौ छप्पन वाट की ही यहां पर जरूरत है। जब दो सौ छप्पन वाट की हमें जरूरत ही है तो दो सौ छप्पन ढाई सौ वाट की हमें Power Supply नहीं मिलती है, मिलती है अगर यहाँ ग्राफिक वगैरह नहीं लगाएंगे तो और कम Power Supply की हमें जरूरत पड़ जाएगी। चूंकि उसकी सेल कम है, कम से कम चार सौ वाट की पावर सप्लाइयां नॉर्मल होती हैं, आप वो लगाते हैं यहां पर। तो यहां पर आप देख सकते हैं चार सौ वाट की सप्लाई भी आपके लिए बहुत है यहां पर यूज करने के लिए। चार सौ वाट या फिर चार सौ पचास वाट की Power Supply आप यूज कर सकते हैं। कुल मिला जुला करके जो है आप जो भी आपका वाटेज निकल करके आ रहा है, आप जस्ट मान करके चलिए कि उसके ऊपर आप जो है सौ डेढ़ सौ वाटेज को ज्यादा रखिए, उस हिसाब से आप सेलेक्ट करके Power Supply सेलेक्ट कर सकते हैं। यानी कि एक गेमिंग पीसी के लिए भी आज के रेट में 400 450 वाट बहुत होता है, लेकिन उसके अंदर मान लीजिए कई सारे आप जो है हार्ड ड्राइव लगाने लग गए, वीडियो एडिटिंग का काम है, या फिर एक से ज़्यादा ग्राफिक कार्ड लगाने लग गए, इस तरीके की अगर चीज़ें बढ़ रही हैं तो आप वहां पर आपको वाटेज बढ़ाना पड़ेगा। मान लीजिए ग्राफिक कार्ड बहुत हैवी से हैवी यूज़ करने लग जाते हैं तो वहां पर भी आपको वाटेज बढ़ेगा। तो सारे के सारे आप यहां से कैलकुलेशन कर सकते हैं, आपका वाटेज निकल करके आ जाएगा। और हमेशा से डेढ़ सौ दो सौ वाट ज़्यादा मान करके आप वो Power Supply सेलेक्ट कीजिए, तो उससे क्या होगा कि जो Power Supply जो इलेक्ट्रिसिटी का जो फ्लक्चुएशन है उसको भी रोकेगा, उसका उतना असर नहीं पड़ेगा। क्योंकि अगर बिल्कुल भी हैंड टू माउथ चलेंगे, जितने वाट की जरूरत है उसके आसपास की Power Supply रखेंगे तो हल्का सा फ्लक्चुएशन होगा तो भी आपका जो है सिस्टम रिस्टार्ट कर जाया करेगा। लेकिन डेढ़ सौ से दो सौ वाट अगर एक्स्ट्रा रखेंगे तो उस कंडीशन में हल्का फुल्का फ्लक्चुएशन भी होता है तो आपका सिस्टम रिस्टार्ट नहीं करेगा, वो जो है चलता रहेगा, जंप नहीं करेगा। तो दोस्तों ये था एक बहुत ही आसान तरीका जहां से आप जो है अपने लिए वाटेज को सेलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर ये वीडियो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो को देखने के लिए, चैनल को Subscribe करने के लिए, हमें सपोर्ट करने के लिए आप सभी का दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।